हेलो नमस्कार प्यारे साथियों, कैसे हैं आप सभी? तो मैं के एस नवाल आप सभी का आपके अपने परिवार SWN परिवार पर हार्दिक स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सभी अच्छे होंगे, आपकी पढ़ाई बहुत ही मस्त चल रही होगी। तो प्यारे साथियों, आज हम बात करने जा रहे हैं आपका कि SSC GD 2024 के आपके फिजिकल आपके कब तक स्टार्ट हो सकते हैं और फिजिकल के एडमिट कार्ड आपके कब तक आपके जारी होंगे, क्या आपके फिजिकल के साथ साथ ही आपके मेडिकल होंगे, आपका डीवी आपका कब तक चेक होगा आपका, यानी कि क्या ये प्रक्रिया साथ के साथ इसमें कंप्लीट होगी, जैसे दिल्ली पुलिस में आपकी कंप्लीट हुई थी, क्या इसमें भी आपका इसी प्रकार से कंप्लीट होगी। इसमें अब आपका पूरा जानकारी देंगे। आपका फिजिकल में कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको जरूरी हैं, इनके बारे में बात करेंगे आपका। और एक महत्वपूर्ण सूचना भी मैं आपको दूंगा जो कि आपका यूपी, बिहार, मध्य प्रदेश, राजस्थान इन वाले बच्चों के लिए है, जो कि आपका असम वगैरह से या आपका बंगाल वगैरह से आपका फॉर्म भर देते हैं उनके लिए। तो साथियों वीडियो के लास्ट तक बने रहेगा। यदि वीडियो आपको पसंद आती है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो साथियों बात करने जा रहे हैं आपका कि आपके एडमिट कार्ड आपके फिजिकल के आपके कब तक जारी हो सकते हैं। तो देखिएगा साथियों, आपके एडमिट कार्ड जो जारी होंगे साथियों वो फिजिकल के आपके एडमिट कार्ड आपके 8 अगस्त को आपके एडमिट कार्ड जारी हो जाएंगे आपके सीआरपीएफ के आपकी वेबसाइट पे। और आपको पता है फिजिकल भी आपका वही कंडक्ट कराना है, तो आपका एडमिट कार्ड आपके 8 अगस्त से आपके जारी हो जाएंगे। फिजिकल की यदि बात करते हैं कि आपका फिजिकल आपके कब तक स्टार्ट हो जाएंगे आपके, तो साथियों फिजिकल आपके 18 अगस्त से, यानी कि 10 दिन का आपको समय मिलेगा। 18 अगस्त से आपको 28 29 आपका सितंबर तक आपके क्या नाम है साथियों, आपके फिजिकल आपके चलेंगे। क्या इसके मध्य ही आपके एडमिट कार्ड अकर में मेडिकल आपका इसी के साथ साथ ही मेडिकल होगा। आपको पता है प्रत्येक स्टेट के आपके प्रत्येक सेंटर पे आपके फिजिकल होने हैं, प्रत्येक स्टेट पे आपका सेंटर पे आपके फिजिकल होने हैं। क्या इसके मध्य ही आपके एडमिट कार्ड आपका नाम है मेडिकल वगैरह की आपकी जांच होनी है या नहीं होनी है? क्योंकि मेडिकल में सबसे बच्चों का डाउट है। काफ़ी बच्चे तो ऐसे हैं जैसे मान लीजिए किसी के आंख वगैरह में दिक्कत है, मान लीजिए अब 15 या 20 दिन रह गए आपके फिजिकल के, मान लीजिए यदि वो अब ऑपरेशन करवाते हैं तो फिजिकल की तैयारी नहीं कर पाएंगे। यदि मान लीजिए फिजिकल हो जाए उनका, उसके बाद ऑपरेशन करवाते हैं, मान लीजिए 2-4 दिन ही आपके फिजिकल के लिए मिले, तो उनके लिए बहुत बड़ी संशय की बात है, वो बहुत बड़ी दुविधा में फंसने वाले हैं। यदि उनको 20 से 25 दिन का यदि समय नहीं मिला तो आपको बहुत ज़्यादा दिक्कतें झेलनी पड़ेंगी, ये बात ध्यान रखिएगा। तो मैंने आपको बता दिया कि आपके एडमिट कार्ड आपके 8 अगस्त से आपके एडमिट कार्ड जारी हो जाएंगे और फिजिकल आपके 18 अगस्त से आपके 28 सितंबर तक आपके फिजिकल चलेंगे। प्रत्येक स्टेट का आपके प्रत्येक सेंटर पर आपको पता है फिजिकल होने हैं, ये आपको सभी को पता ही है। आगे यदि बात करते हैं आपका कि इसके लिए इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स क्या हैं जो आपका फिजिकल देने जाओगे तब आपको लेके जाने हैं। तो साथियों आपको एडमिट कार्ड, जो आपका एडमिट कार्ड जारी होगा वो आपका, 3 आपको फोटो अपने वर्तमान के आपका, और आपको आईडी प्रूफ, अब आईडी प्रूफ का मतलब क्या है वो ध्यान देना। आईडी प्रूफ में आपका आधार कार्ड, सबसे महँगा आधार कार्ड ले जाइएगा, सबसे बढ़िया आधार कार्ड ही आपका। Aadhaar card original Aadhaar card होना चाहिए, ऐसा नहीं कि फर्जी आधार कार्ड ले जाएं तो आपको वहीं पकड़ लिया जाएगा, ध्यान रखना। ओरिजिनल आधार कार्ड होना चाहिए जिसमें आपका टेंथ में मार्कशीट में जो आपका नेम है या एडमिट कार्ड में जो आपका नेम है, same name, same date of birth, same father's name, same address एकदम मैच करना चाहिए, इस बात को भी ध्यान रखिएगा। तो एक ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स ले जाने हैं, इस बात को ध्यान रखना। आपके फिजिकल देने जाएं तब आपका, आपके मेडिकल आपके कब तक होंगे आपके, तो मेडिकल साथियों अब के बाद चांसेस है कि आपके मेडिकल साथ के साथ होंगे, क्योंकि आपके आशय हैं जो कि आपका हमने आपका इसमें आपका सीआरपीएफ वगैरह में हमने पूछ के देखा था, यानी कि काफ़ी बच्चे आपके सिलेक्टेड हैं, काफ़ी आपके अफसर वगैरह भी हैं जो हमारी जानकारी में है, तो उन्होंने बताया था कि आपके यदि सितंबर में यदि आपके फिजिकल होते हैं तो आपका नवंबर और आपके दिसंबर में आपकी ज्वाइनिंग हो जाएगी। नवंबर दिसंबर में यदि ज्वाइनिंग हो जाती है तो आपको पता है साथियों इसमें समय बिल्कुल भी नहीं लगेगा, क्योंकि इसमें वेटिंग वगैरह तो होती नहीं है, तो इसमें क्या है बिल्कुल समय मिलना नहीं है। तो ऐसा हो सकता है कि मेडिकल आपके साथ के साथ मेडिकल हो इसमें। तो मेडिकल में कोई भी यदि आपका पॉइंट हो, कोई भी आपको दिक्कत हो तो आप मुझसे डायरेक्ट कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। टैटू वगैरह हो हटवा लीजिएगा, सर्जरी हो, ऑपरेशन हो, सभी अप्लाई होते हैं, इस बात को ध्यान रखिएगा। तो इस नंबर पे आप मुझे Whatsapp भी कर सकते हो या कॉल कर सकते हो direct nine five five seven eight zero seven four four eight पे। कोई भी आपको दिक्कत होती है फिजिकल से रिलेटेड या फिर आपको कोई भी मेडिकल वगैरह से रिलेटेड कोई दिक्कत होती है, डॉक्यूमेंट से रिलेटेड कोई दिक्कत होती है। डॉक्यूमेंट में सबसे बड़ी दिक्कत है बच्चों की कि मान लीजिए किसी ने अभी ईडब्ल्यूएस का डॉक्यूमेंट बनवाया है या पहले ईडब्ल्यूएस का डॉक्यूमेंट बनवाया था, तो उनके लिए सबसे बड़ी दिक्कत है। अब बात कर लेते हैं साथियों कितने नंबरों पे आपका फिजिकल में आपका नंबर आ सकता है, कितने पे नहीं आएगा। तो साथियों एक बात का ध्यान रहे, अब की बार हाई कट ऑफ जाने के चांसेस क्या रहे थे। हाई कट ऑफ आपकी क्यों गई थी? हाई कट ऑफ आपकी इसलिए गई थी क्योंकि आपके एनसीसी के जो नंबर थे आपका पहली बार आपके यानी कि लास्ट ईयर आप देखें तो एनसीसी नंबर आपके फिजिकल के बाद आपके ऐड हुए थे, लेकिन अब की बार आपके एनसीसी के नंबर पहले ही ऐड हो गए। और यदि हम बात करते हैं 160 प्लस जो आपके बच्चे हैं, 160 प्लस नंबर वाले जो बच्चे आपके 80 के लमसम है, 80-90 बच्चे हैं आपके, इनमें से यदि देखें तो दो तीन ही बच्चे ऐसे हैं जो बिना एनसीसी वाले हैं, बाकी सभी बच्चे इसमें एनसीसी वाले हैं। इसका मतलब क्या है, एनसीसी का आपको पता है भाई, एनसीसी का किसी के पास सी सर्टिफिकेट आठ नंबर मिलते हैं, बी है किसी के पास फोर पॉइंट एट नंबर मिलते हैं, और किसी के पास ए है तो आपको उसके मिलते हैं आपको थ्री पॉइंट टू नंबर। तो आपको पता है एनसीसी के इतने नंबर मिले हैं तभी आपका हाई कट ऑफ देखे जाने वाली है। तो इसके बाद क्या है आपका, ये तो फिजिकल कट ऑफ थी भाई, फिजिकल से पहले आपका एनसीसी के नंबर मिल गए तो आपकी कट ऑफ हाई गई है। अब बात करें तो भाई एनसीसी के बच्चे भी तो काफ़ी हैं, तभी तो आपका एनसीसी वाले यानी कि SSC में एनसीसी वाले बच्चे ज़्यादा लगते हैं। और यदि बात करें सी का आठ नंबर मिलेंगे, बी के फोर पॉइंट एट, ए के आपको थ्री पॉइंट टू नंबर मिलने हैं। तो इस वजह से भी मेरिट थोड़ी हाई जाने के चांसेस भी रहे हैं। जैसे मान लीजिए किसी बच्चे के मान लीजिए यूपी से you, यूआर में आपके 145 है, एक सौ उनतालीस पे आपकी मेरिट है। ऐसा लास्ट ईयर आपकी यानी कि 10 नंबर के लमसम बढ़ी थी, 10 नंबर से थोड़ा ऊपर बढ़ी थी, 10 नंबर के लमसम। क्या अब की बार आपकी 10 नंबर ही बढ़ेगी? तो ऐसा संभव नहीं कि 10 नंबर ही बढ़े, संभव ही नहीं, होगी नहीं, ऐसा 10 नंबर नहीं बढ़ेगा। क्योंकि इसका रीजन क्या है, यहाँ आपके एनसीसी के जो नंबर थे, एनसीसी के नंबर आपके फिजिकल में क्वालिफाई नहीं थे, अब अगर मैं एलिजिबल नहीं थे, लेकिन यहाँ फिजिकल में आपके एनसीसी के नंबर को ऐड किया गया है। एनसीसी के नंबर को ऐड किया गया तब आपकी एक सौ उनतालीस नंबर गई है। इसका मतलब क्या, छह सात ही नंबर आपका यहाँ बढ़ने वाली है, ज्यादा नहीं बढ़ेगी, छह सात भी नहीं बढ़ेगी, कम ही बढ़ेगी, या कि पाँच छह नंबर आप समझ सकते हो कि पाँच छह नंबर बढ़ेगी। कुछ स्टेट ऐसे भी हैं जिनकी आपकी जितनी फिजिकल कट ऑफ गई है, जैसे मान लीजिए किसी स्टेट की फिजिकल कट ऑफ अठहत्तर है तो अठहत्तर ही आपकी कौन सी रहनी है, आपकी फाइनल भी रहनी है। ऐसे भी स्टेट हैं, तो सभी का ज़्यादातर मैंने बता दिया, बता भी दिया है, और जिनके मैंने हाई बताई उनकी तो भाई हाई जाएगी। जैसे लास्ट ईयर देखें आपका उत्तराखंड के ईडब्ल्यूएस की बॉर्डर एरिया की आपकी बयालीस कट ऑफ थी, फिजिकल की आपकी सॉरी चालीस, फिजिकल की चालीस कट ऑफ थी आपकी उत्तराखंड की, यूके की ईडब्ल्यूएस बॉर्डर एरिया, तो बॉर्डर की चालीस थी, फाइनल देखें तो फाइनल बानवे थी। तो भाई मैं आपको मतलब बता दूं, मैं अस्सी जाएगी तो बच्चा कहेंगे भाई चालीस से अस्सी कैसे, भाई मास्टर पागल हो गया दिखे बिल्कुल भी। तो यहाँ बानवे गई थी भाई, बढ़ती है, कुछ स्टेट के बॉर्डर के एरिया की कट ऑफ बढ़ती है, जनरल की भी बढ़ती है, नक्सल की भी बढ़ती है, बॉर्डर की ज़्यादा बढ़ती है। इसका रीजन होता है, मान लीजिए फिजिकल में कुछ बच्चों ने ज़्यादा, मान लीजिए किसी एरिया में मान लीजिए सौ बच्चे फिजिकल में पास हुए, मान लीजिए दस ही वैकेंसी थी और सौ बच्चों ने फिजिकल दिया, मान लीजिए उसमें से नब्बे बच्चों ने फिजिकल मार दिया, तो ये दस पे नौ गुना तो यही हो गया वाकई भाई जी, नौ गुना ये हो गए सीधे सीधे आपको नौ गुना बच्चे यहाँ पे सीधा सीधा है, तो इनको मेडिकल में तो निकाल नहीं सकते, ये फाइनल में निकलेंगे। अब यहाँ मेरिट मान लीजिए चालीस है तो सीधा आपको पता भाई अस्सी नब्बे नब्बे तक आपको देखने को मिलेगी मिलेगी, ये नॉर्मल सी बात होती है। अब मान लीजिए कहीं पर मान लीजिए सौ बच्चे थे, सौ में से मान लीजिए तीस बच्चे पास हुए और पंद्रह वैकेंसी थी, तो पंद्रह वैकेंसी तो आपको पता है आधे तो हैं, यानी कि आपके दुगने ही तो बच्चे पास हुए हैं केवल और केवल, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं आती है। इसमें मेडिकल में निकल जाएंगे, कुछ फाइनल में निकल जाएंगे, तो इसका सीधा सही होता है। जैसे एक सौ दस मेरिट गई है तो फाइनल भाई एक सौ तेरह से एक सौ पंद्रह के मध्य रह जाती है। तो ये रीजन होता है भाई, पॉइंटों में बहुत बच्चे घटते हैं, तो ये रीजन होता है आपका क्या नाम है कट ऑफ में आने का, कट ऑफ में नहीं आने का, ये रीजन होता है। यहाँ बच्चे फेल क्यों होते हैं, यहाँ बच्चे पास क्यों होते हैं, ये रीजन डिपेंड करता है आपको फिजिकल में कितने बच्चे फेल हो रहे हैं, कितने बच्चे पास हो रहे हैं। तो ये आपको पता है कि भाई अठारह अगस्त आपके फिजिकल स्टार्ट हो जाएंगे, सितंबर में आपके फिजिकल चलेंगे, तो आपको इसमें कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। बट एक बार ध्यान रखना, फिजिकल में जुट जाइएगा, जितना दम हो पूरा आपका फिजिकल में लगा लीजिएगा, जितने भी नंबर आपके बन रहे हैं, कुछ नहीं पता, मान लीजिए आपका दो नंबर ऊपर है, आपके दो नंबर पे आपका सिलेक्शन हो जाए, हाँ जी दो नंबर ऊपर है, दो नंबर पे सिलेक्शन हो जाए, और मान लो आप फिजिकल नहीं करें और मेरिट बढ़े नहीं, जैसे दिल्ली पुलिस में हुआ था। अब दिल्ली पुलिस में क्या हुआ था, भाई दिल्ली पुलिस में क्या हुआ था, जितनी आपकी फिजिकल कट ऑफ थी उतनी आपकी सेम आपकी फाइनल कट ऑफ थी। थोड़ा पॉइंट में अंतर था, यानी कि जितनी फिजिकल कट ऑफ उतनी फाइनल कट ऑफ। इसमें क्या मतलब भाई, जितने बच्चे आपके फिजिकल में पास हुए थे उससे भी भाई मेडिकल में निकल गए, कुछ डीबी में, उसमें सबसे ज़्यादा बच्चे निकले थे लाइसेंस में, ये बात ध्यान रखना। तो यहाँ भी बच्चे काफ़ी डॉक्यूमेंट्स में निकलते हैं, तो इस बात को ध्यान रखिएगा। अब बात आ जाती है कि आपका जो मैंने नोटिस, आपका क्या नाम है, सूचना बताई थी भाई बिहार वाले बच्चों के लिए, यूपी वाले बच्चों के लिए, राजस्थान वाले बच्चों के लिए, मध्य प्रदेश वाले बच्चों के लिए। कुछ बच्चे ऐसे हैं जिनके मेरे पास फ़ोन भी आए हैं कि सर हमने वहाँ से फॉर्म भर दिया है, क्या उसमें हो सकता है, क्या नहीं हो सकता है। तो प्यारे साथियों, जिन बच्चों ने आपका अदर स्टेट से फॉर्म भरा है, ज़्यादातर अदर स्टेट में आपके एक तो वेस्ट बंगाल से फॉर्म भरे जाते हैं, एक आपके असम से फॉर्म भरे जाते हैं। तो दो स्टेट से सबसे ज़्यादा फॉर्म भरे जाते हैं, वेस्ट बंगाल और असम। इसके बाद आता है आपका उड़ीसा, छत्तीसगढ़ से भी भरे जाते हैं, बट सबसे ज़्यादा असम और वेस्ट बंगाल होता है, क्योंकि असम शांति का एरिया तो जिसमें असम से ज़्यादातर बच्चे भरते हैं। अब असम की पहले मेरिट बॉर्डर राउंड आती थी, अब तो आपकी हाई गई है इस बार, तो पिछली बार आपकी लास्ट बहुत कम थी। तो यहाँ पे यदि बात करते हैं आपको भाई यूपी वाले बच्चे हैं तो थोड़ा पढ़ाई में अच्छे हैं, या राजस्थान के पढ़ाई में अच्छे हैं, मध्य प्रदेश की पढ़ाई में अच्छे हैं, बिहार के भी अच्छे हैं, तो वो अदर स्टेट से अप्लाई करते हैं। भाई यहाँ पे उनका 130 पे भी नंबर नहीं आना है, वहाँ उनका 90 पे भी नंबर आ जाएगा, तो 40 नंबर का तो अंतर है, इसलिए वो यहाँ से फॉर्म भर करके सिलेक्शन ले आते हैं। बट साथियों अब की बार ऐसा नहीं होगा, ये बात ध्यान रखिएगा। यानी कि इसका मतलब क्या है, असम वाले बच्चों के लिए बहुत बढ़िया बात है कि जितनी आपकी फिजिकल की कट ऑफ गई है उतना ही आपकी फाइनल की कट ऑफ जाने के चांसेस भी रहेंगे। इसका रीजन क्या है, इसका रीजन यही है कि मान लीजिए जिन बच्चों ने आपका फर्जी फॉर्म भरा है राजस्थान से, यूपी से, बिहार से, तो आपके वो बच्चे इसमें एलिजिबल नहीं होंगे, यानी कि उन बच्चों को बाहर कर दिया जाएगा। और मेरा मानना यही है कि आप फिजिकल भी ना देने जाएं तो ही अच्छी बात है, क्योंकि फिजिकल में वो बच्चे पकड़ें, आपको पुलिस पकड़े तो आपको दिक्कतें होंगी, केस वगैरह लगेंगे तो आपको दिक्कतें झेलनी पड़ेंगी। इसलिए फिजिकल भी ना दें बिल्कुल भी, क्योंकि जिन बच्चों ने धांधली करवाई है अब वो बच्चे इस वीडियो को देखेंगे तो वो तो भाई सीधे गाली देंगे, ये बात है। तो इसलिए सीधा सीधा सा बात है कि आपके मान लीजिए 4 से 5 साल बिगड़े आगे चल के, मान लीजिए अगर एक बार पकड़ भी गए तो आपके कोई भी कागज़ किसी काम का नहीं होगा, ये बात भी ध्यान रखना। धांधली वाले बच्चों के लिए तो ये सबसे मेन पॉइंट की बात है। तो इसलिए कोई भी इस चक्कर में ना पड़े कि भाई फिजिकल देने जाए, कोई भी करवा रहा है तो ऐसा कुछ नहीं है। 2022 हो, 2023 हो, सभी बच्चे आपके पता है बाहर कर दिए गए थे, ये बात भी आपको पता है। कुछ बच्चे लग जाते हैं लेकिन उसके बाद बा-, बाद में बाहर आते हैं, ये भी मेरे को पता ही है। तो इसलिए सचेत रहिए, आपका क्या नाम है, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए आपको। बाकी मैंने आपको बता दिया है जिन बच्चों के नंबर अच्छे बन रहे हैं, असम वाले बच्चों के लिए तो काफ़ी बढ़िया है, असम, उड़ीसा इन वाले बच्चों के लिए, वेस्ट बंगाल वाले बच्चों के लिए तो जितनी आपकी फिजिकल गई उतनी फाइनल जाने के चांसेस रहेंगे। बट साथियों जान रहे, फिजिकल की आप तैयारी करते रहिए, आपका नंबर सुनिश्चित होगा, टेंशन ना लें। यदि माँ भारती कृपा रही तो आप इस बार ही वर्दी पा करके माँ भारती की सेवा करेंगे। चलिए साथियों, इसके बाद मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तो यहाँ तक के लिए धन्यवाद, बाबा टेक, गॉड ब्लेस you, जय हिंद, जय भारत।